हेलो फ्रेंड्स, साइंस के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर आपका स्वागत है। मेरा नाम है Ankit Binjwa। हम देखने वाले हैं यहाँ पर physics, ठीक है। physics में अभी हमारा टॉपिक कौन सा चल रहा है? हमारा मैकेनिक्स चल रहा है, ठीक है। मैकेनिक्स में अब हम कहाँ तक पहुंच चुके हैं? Equations of Motion हमारा कहाँ तक आ चुका है? Equation of Motion. इसके पहले हम एक्सेलरेशन और ऐसे बहुत, बहुत सारे टॉपिक पर हम बात कर चुके हैं, ठीक है। तो सबसे पहले Equation of Motion, ठीक है। तो हम पहले इक्वेशंस देख लेते हैं कि इक्वेशन कौन-कौन सी है हमारे पास, ठीक है। तो पहला इक्वेशन हम यहाँ पर लिख लेते हैं, है ना। पहला इक्वेशन क्या होता है? V is equal to U plus A T, है ना। पहला इक्वेशन क्या है? V is equal to U plus A T. Second equation क्या आता है हमारे पास, ठीक है, S is equal to, S is equal to U T plus half A T square, है ना, U T plus half A T square, ठीक है। नेक्स्ट थर्ड इक्वेशन हो जाता है V square is equal to U square plus two A S, V square is equal to U square plus two A S, ठीक है। अब यहाँ पर वैल्यूज देख लेते हैं कि मतलब v का मतलब क्या, u का मतलब क्या। Then u की बात करें तो u हो जाता है हमारा कौन सा, u की वैल्यू जो है वो हमारी है इनिशियल वेलोसिटी, ठीक है, initial velocity. V is equal to final velocity, ठीक है। उसके बाद आ जाता है हमारा क्या, a, a हमारा क्या हो जाता है, एक्सेलरेशन। A की वैल्यू क्या है हमारा, एक्सेलरेशन, ठीक है, a। और क्या आ जाता है नेक्स्ट, t आ जाता है, t हमारा टाइम, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पर हमको s दिख रहा है, स्मॉल s, ठीक है, सभी जगह स्मॉल s ही लेंगे। स्मॉल s को हम क्या शो करते हैं, डिस्प्लेसमेंट, डिस्प्लेसमेंट, ठीक है। U, V, A, T और S सभी की वैल्यू आपको एकदम दिमाग में क्लियर होनी चाहिए कि कौन सी वैल्यू किसकी है, ठीक है। तो सबसे पहला फर्स्ट इक्वेशन हम डिराइव करते हैं, कौन सा वाला, V is equal to U plus A T, V is equal to U plus A T, इसको डिराइव करेंगे, ठीक है। इसके लिए हमको क्या चाहिए, एक्सेलरेशन, ठीक है। हमको पहले पता होना चाहिए कि एक्सेलरेशन क्या होता है। तो एक्सेलरेशन की कंडीशन को हम बोलेंगे तो क्या है, change in velocity, change in velocity in change in time, तो हम इसके पहले देख चुके, ठीक है। इसको हम शो करते हैं del V, sorry del V upon del T, del changes को शो करता है, del V upon del T, ठीक है। इसको ऐसे लिखें, del V upon del T, changes को शो करता है, ठीक है। उस हिसाब से अब वेलोसिटी को हमने दो टाइप से ले रखा है। पहले हमारी इनिशियल वेलोसिटी है, then हमारी फाइनल वेलोसिटी है। Then initial velocity को हम क्या लेते हैं, इनिशियल वेलोसिटी हमारी क्या है, u, है ना। और हमारे पास फाइनल वेलोसिटी क्या है, v, है ना। फाइनल वेलोसिटी हमारे पास क्या है, v हो जाएगी। तो v माइनस, सॉरी उल्टा हो गया, final velocity v then u divided by t। अब t की कंडीशन आप ये याद रखें कि t हमारे पास दो होंगे, है ना, एक इनिशियल वैल्यू के लिए और एक फाइनल वैल्यू के लिए t होगा। तो इनिशियली जैसा मैंने चलना शुरू करा ही है तो देन हम टाइम क्या होगा, जीरो होगा। एट प्रेजेंट टाइम क्या है, जीरो। देन जैसे मैं मोशन करना स्टार्ट करूंगा देन टाइम स्टार्ट होगा, ठीक है। तो इनिशियल वेलोसिटी आपकी जो होगी वो जीरो टाइम पर होगी, है ना। इनिशियल वेलोसिटी क्या होगी, जीरो टाइम पर होगी, लेकिन जो आपकी फाइनल वेलोसिटी है वो टाइम टी पर होगी, ठीक है। लेकिन जो, जो आपकी ये वाली वैल्यू है कौन सी, इनिशियल वाली, वो होगी जीरो टाइम पर, है ना। तो v minus u divided by t, ठीक है, v minus u divided by t। अब इक्वेशन क्या निकल के आ रही है, a is equal to v minus u divided by t, है ना। इक्वेशन यहां तक निकल के आ रही है। अब इसको हम क्या करेंगे और सॉल्व करेंगे, t को इस तरफ चेंज कर देंगे। जैसे ही हमने t को चेंज करा तो क्या हुआ, ए टी क्या बन गया, ए टी, और इधर क्या बन गया, v माइनस यू, ठीक है। अब इसको हमको वैल्यू किसकी निकालनी है, v की निकालनी है। तो v is equal to u को हम इस तरफ डिस्प्लेस कर देंगे, u को जैसे ही हम इस तरफ शिफ्ट करेंगे तो u नेगेटिव में है देन पॉजिटिव में आ जाएगा, तो क्या हो जाएगा, u प्लस ए टी। यही हमारी फर्स्ट इक्वेशन है जो डिराइव होती है किससे, एक्सेलरेशन से, है ना। और इसी को ही हम इक्वेशन नंबर वन पुट कर देते हैं, ठीक है। इक्वेशन नंबर वन याद रखिएगा, हमारी इक्वेशन नंबर वन कौन सी है, v is equal to u plus A T हमारी फर्स्ट इक्वेशन है, ठीक है। एकदम बिल्कुल घबराइएगा मत, एकदम सिंपल सा है, है ना। कंडीशन ये होती है कि आपको लगता है यार डेरिवेशन आ गया, डेरिवेशन में हम एकदम हाइपर हो जाते हैं, है ना, लेकिन इजी कंडीशन में लेकर चले उसको, ठीक है। अब देखो, अब चलते हैं हमारे दूसरी इक्वेशन की तरफ। हमारी कौन सी है, s is equal to U T plus half A T square, है ना। ये इक्वेशन वन है, ध्यान रखिएगा इक्वेशन वन हम कहाँ से कहाँ तक ले रहे हैं, ठीक है, है ना। इक्वेशन वन हमारे नंबर वन पर रखेंगे हम, ठीक है। इसको भी हटा देते हैं, देन सेकंड वाला ले लेते हैं। कौन सी कंडीशन है हमारे पास, s is equal to U T plus half A T square, s is equal to U T plus half A T square. अब इसको प्रूफ करने के लिए सबसे पहले हमको चाहिए क्या, एवरेज वेलोसिटी। एवरेज वेलोसिटी को हमको देखना पड़ेगा। तो एवरेज जब भी निकालते हैं तो क्या करते हैं, initial plus final divided by two, initial plus final divided by two. तो इनिशियल कौन सी थी, यू, फाइनल कौन सी थी, v, डिवाइडेड बाय टू। इसको हम एक इक्वेशन बना लेंगे, ठीक है। इसको हम इक्वेशन नंबर दो दे देंगे। ये इक्वेशन नंबर हमारी वन है, जो हमारा पहला फार्मूला प्रूफ हुआ है, ठीक है। अब यहां तक आ गए। अब कंडीशन क्या करनी है, अब हमको लेना है क्या, डिस्प्लेसमेंट। डिस्प्लेसमेंट तो s is equal to, इस डिस्प्लेसमेंट हमने यहाँ पर शो कर रखा है, देखिए s is equal to displacement. तो डिस्प्लेसमेंट क्या होता है, एवरेज एवरेज वेलोसिटी, ठीक है, average velocity multiply by time, ठीक है, average velocity multiply by time, ठीक है। अब क्या हो जाते हैं, इसको हम चेंज कर लेते हैं, S is equal to average velocity अपने को दे रखी है, ठीक है, तो ये इक्वेशन हम इसके अंदर पुट कर देंगे, है ना, इक्वेशन नंबर टू पुट कर देंगे हम किसमें, इसमें। देन क्या मिल जाएगा, u plus v divided by two bracket then multiply by t, ठीक है, यहाँ तक क्लियर है। देन आप इसको सॉल्यूशन, सॉल्यूशन में लेकर आएंगे। देखो अब यहाँ पर आपके पास क्या है, इसको मल्टीप्लाई करना है अंदर, ठीक है। जैसे ही हम मल्टीप्लाई करेंगे उसके पहले एक और कंडीशन है कि हमको, हमारे पास v की वैल्यू है, हमारे पास v की वैल्यू है ना पहले से ही इक्वेशन वन से, तो यहाँ पर आ जाएगा पुट इक्वेशन वन, ठीक है, पुट इक्वेशन वन, तो v की वैल्यू जो यहाँ इक्वेशन वन से है वो हम यहाँ पर पुट कर देंगे। इक्वेशन वन से जो वैल्यू है v की हम पुट कर देंगे, तो यहाँ पर थोड़ा लंबा सा इक्वेशन बन जाएगा, ठीक है। अब u तो u ही है, ठीक है, v इज इक्वल टू हमको क्या दिया हुआ है, यहाँ से इक्वेशन नंबर वन हमारी ये है, सॉरी इक्वेशन नंबर वन तो ये रही, ये रही equation number one, sorry, v is equal to u plus a t, है ना। तो फर्स्ट इक्वेशन हमारा v is equal to u plus a t है, तो हम यहाँ पर क्या पुट करेंगे, ये वाली इक्वेशन v की वैल्यू, तो क्या है u प्लस ए टी, है ना, डिवाइडेड बाय टू, ठीक है, मल्टीप्लाई बाय टी, ठीक। अब क्या करेंगे, अब इसको क्या करते हैं, अंदर मल्टीप्लाई कर दो, तो s is equal to multiply करने के बाद यहाँ पर क्या बच रहा है अपने को टू यू और मल्टीप्लाई बाय टी हुआ तो टू यू टी, क्या बन गया टू यू टी प्लस क्या बना यहाँ पर a t square, two u t और ए टी स्क्वायर। अब ये जो टू लिखा हुआ है इसको हम दोनों के अपॉन में लिख सकते हैं, दोनों के अपॉन में हमने इसको लिख दिया, ठीक है। तो क्या हो गया two u t divided by two और ए टी डिवाइडेड बाय टू, ठीक है, टू से टू कैंसिल हो जाएगा। देन क्या होगा s is equal to u t plus यहाँ पर क्या बच जाएगा one by two a t square, ठीक है। ये हमारा आ गया इक्वेशन, ये हमारा इक्वेशन प्रूफ हो गया। हमारा इक्वेशन नंबर वन क्या था, ये वाला था v is equal to u plus a t, ठीक है। देन दूसरा इक्वेशन हमारा प्रूफ हो गया, है ना, s is equal to u t plus half a t square, ठीक है। तो वन टू देन ये थ्री, इक्वेशन नंबर थ्री हम इसको नाम दे देंगे, ठीक है। यहाँ तक क्लियर है, है ना। तो वैसे ही वापस हम क्या करेंगे, वापस हम तीसरा वाला इक्वेशन प्रूफ करते हैं, ठीक है। तीसरे वाले इक्वेशन को प्रूफ करने की तरफ चलते, ये हमारा इक्वेशन सेकंड हो गया, तो इसको भी एकदम स्क्रीनशॉट लेके बढ़िया सा लिख कर रखे, ठीक। अब चलते हैं हम तीसरे इक्वेशन की तरफ हमारा।
देखिए तीसरा इक्वेशन निकाल लेते हैं हम यहाँ से, यहाँ तक हम पूरा क्लियर कर लेते हैं। देखो अब इक्वेशन नंबर वन हमारे पास ये है जो वन नंबर पे लिखा है, ठीक है, एक इक्वेशन ये है और एक इक्वेशन ये है, ठीक है। अब इसको प्रूफ करने के लिए सबसे पहले हम किस पे आ जाते हैं, पहले इक्वेशन से, फ्रॉम इक्वेशन वन। इक्वेशन वन हमारी क्या है, ये है ना, v is equal to u plus A T, ठीक है। अब यहाँ से वैल्यू निकाल लो किसकी, t की, यहाँ से t का वैल्यू फाइंड आउट कर लो। तो सबसे पहले किस क्या ले गए, u को उधर ले गए, तो v minus you, ठीक है, v minus you हो गया। Then किसको निकाल ले गए इधर, a डिवाइडेड बाय a, और बचा क्या, t, तो हमारे पास t का वैल्यू आ गया, यहाँ पर हमारे पास t की वैल्यू फाइंड आउट हो गई, ठीक है। तो t की वैल्यू को हम दे देंगे इक्वेशन नंबर थ्री, ठीक। अब कंडीशन क्या है कि हमारे पास, अ, डिस्प्लेसमेंट, डिस्प्लेसमेंट जिसको हम s से शो कर रहे हैं, displacement is equal to, displacement क्या होता है, average velocity multiply by time, ठीक है, average velocity multiply by time. Average velocity अभी हमने बताया था, एवरेज वेलोसिटी क्या है, u plus v divided by two, ठीक है, ब्रैकेट यहाँ पर क्या हो जाएगा, अब हम यहाँ t की वैल्यू रख दो, t की वैल्यू ये पड़ी, ठीक है, v minus u divided by a, ठीक है, और क्या हो गया, ये हमारी वैल्यू पुट हो गई t की। अब t का वैल्यू पुट हो गया है, तो अब देखो यहाँ पर आपको बहुत पुरानी चीजें याद आने लगेगी, ठीक है। S is equal to base क्या है, ठीक है, तो मल्टीप्लाई में है, तो देखो आपको ऐसा दिखाई दे रहा है v plus u, ठीक है, और यहाँ दिखाई दे रहा है v minus u, v plus u, v minus u divided by two a, ठीक है। ये तो a plus B और a minus B का फॉर्मूला बन गया, ठीक है। इसमें a क्या है, ये a हो जाएगा और ये u क्या हो जाएगा, b हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर फॉर्मूला लग रहा है, ठीक है, a plus B और a minus B is equal to a square minus B square, ठीक है। ये फॉर्मूला यहाँ पर पुट हो जाएगा। जैसे ही फॉर्मूला यहाँ पर पुट होगा, ठीक है, तो क्या हो जाएगा, यहाँ पर वैल्यू देखो तो क्या हो जाएगा, v square minus u square upon two a, है ना, v square minus u square upon two a. अब इस टू ए को हम यहाँ का शिफ्ट कर देंगे, इस तरफ शिफ्ट कर देंगे। जैसे ही हमने इधर शिफ्ट करा तो क्या हो गया, two A S is equal to v square minus u square, ठीक है, यहाँ तक आ गए, ठीक है। तो अपने को टू ए एस भी मिल गया। तो अपने को क्या प्रूफ करना है, we square की वैल्यू प्रूफ करना है। तो we square को यहीं रखा, यू को उधर ले गए, तो then क्या हो जाएगा, वी स्क्वायर, वी स्क्वायर, ठीक है, you minus में है then positive में आ जाएगा, तो वी स्क्वायर you square, ठीक है, इधर क्या आ जाएगा, प्लस टू ए एस। ये हमारी थर्ड Equation of Motion है, ठीक है, तीनों याद रखें, तीनों इक्वेशंस को हमने क्या कर दिया यहाँ पर प्रूफ कर दिया। तीनों इक्वेशन को याद रखें, तीनों इक्वेशन यहाँ पर प्रूव्ड है और इनको अलग से ही एकदम सेपरेटली आप इसको, अ, याद रखें कि कैसे इक्वेशंस हमारी है और हमने इनको कैसे प्रूव करा और बाकी सब चीजें कैसे चली है हमारी, ठीक है। तो चलिए Equation of Motion के बाद हम नेक्स्ट चलते हैं हमारे, है ना, अगले टॉपिक की तरफ, ठीक। यहां से आप इसको पूरा नोट डाउन कर ले, पूरा जितना भी मैंने सेक्शन बताया उसको नोट डाउन करते चले, ठीक।